नवी मुंबई के एक्साईज विभाग अधिकारियों ने नकली शराब की सप्लाई करने वाले चार तस्करों को गिरफ्तार कर लिया है। इनकी पहचान सिबिन डी टिय्यार, सुशील टिय्यार, रमेश टिय्यार एवं सुरेंद्र कुडियोल के तौर पर हुई है। इस छापेमारी में कई ब्रांडेड कंपनियों की नकली स्कॉच, खाली बॉटल, बॉटल कैप, ब्रांडेड लेबल्स समेत तकरीबन तीन लाख के शराब के साथ ही इको मारूती और होंडा सिटी कार की भी बरामद की गई है। देखिए रिपोर्ट।
नवी मुंबई के एक्साइज विभाग अधिकारियों ने नकली शराब की सप्लाई करने वाले चार तस्करों को गिरफ्तार कर लिया है। एक्साइज कमिश्नर कांतिलाल उमप और डिप्टी कमिश्नर सुनील चौहान के मार्गदर्शन में excise inspector S S Gogawale की टीम ने कोपर खैरने सेक्टर सोलह के रो हाउस और जुई नगर सेक्टर तेईस में छापेमारी कर ब्रांडेड कंपनी की नकली स्कॉच, खाली बोतल, बॉटल कैप और ब्रांड लेबल समेत तकरीबन तीन लाख की शराब के साथ ही इको मारुति और होंडा सिटी कार भी बरामद कर ली है। वारदात की जानकारी देते हुए एक्साइज विभाग के superintendent of police Nilesh Sangne ने बताया कि सभी आरोपी केरल के रहने वाले हैं और इनकी पहचान सिबिन डी टिय्यार, सुशील टिय्यार, रमेश टिय्यार एवं सुरेंद्रन कुय्याडीएल के तौर पर हुई है। कोर्ट ने इन्हें मुंबई दारूबंदी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा पैंसठ और ए डी ई एफ से जुड़े विविध नियमों के तहत तीन दिन की न्यायिक हिरासत दी है। इस पर एस पी नीलेश सांगणे ने और क्या कुछ कहा, आइए सुनाते हैं।
साधारणतः तेरा लाख शहात्तर हजार रुपये इतका किमतीचा मुद्देमाल जप्त झालेला आहे. एकशे दहा या डुप्लिकेट स्कॉचच्या भरलेल्या बाटल्या, तसेच सातशे चार रिकाम्या बाटल्या आणि एक होंडा सिटी कार असा ऐवज आम्हाला सदर कारवाईमध्ये मिळालेला आहे. यामध्ये आम्ही तीन आरोपींना अटक केली आहे आणि पुढील तपास निरीक्षक राज्य उत्पादन शुल्क एफ विभाग श्री गोगावले यांच्या मार्गदर्शनाखाली त्यांचा स्टाफ करत आहे.
फिलहाल एक्साइज विभाग के जांच अधिकारी एस एस गोगावले ने अपनी टीम के sub inspector N H Gosavi, Sanjay Rathore, constable Patil और निशा लांडे के साथ वारदात से जुड़े अन्य आरोपियों की तलाश तेज कर दी है। इस मामले में कई अन्य लोगों की गिरफ्तारी हो सकती है। Bureau report, T V one India. Latest updates और ताजा तरीन खबरों के लिए T V one India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।